डियर स्टूडेंट्स, आप में से अधिकतर स्टूडेंट्स जो लोग नए हैं विशेषकर करंट अफेयर्स को लेकर लगातार परेशान रहते हैं। हम लोग दो मैगजीन्स चला रहे हैं और भी कई सारे अच्छे मैगजीन्स हैं। कई सारे मैगजीन्स को लगातार पढ़ना होगा और ऑब्जेक्टिव्स बनाने होंगे, तब करंट अफेयर्स बेटर होगा। कोई एक दो मैगजीन से करंट अफेयर्स अच्छा नहीं हो जाएगा, बल्कि इस पर लगातार काम करना होगा। अब देखिए, अखबारों की इसमें बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। जो लोग पेपर्स पढ़ते हैं रेगुलर, करंट अफेयर्स उनका बेटर होता है। लेकिन ये साल भर चलने वाली प्रक्रिया है। अब साल भर अखबार कौन पढ़ता है? देखिए, तीन दिनों पहले, लेट हो गया, हम और पहले इसे दिखाने वाले थे। तीन दिनों पहले दैनिक भास्कर में चार पाँच छह करंट अफेयर्स एक साथ दिखे और सभी एक पर एक और एग्जाम फ्रेंडली। ये सारे अभी हम आपको दिखाने जा रहे हैं, ये सारे करंट अफेयर्स एग्जाम में आने ही आने हैं, जो एक दिन के पेपर में तीन दिनों पहले दैनिक भास्कर में देखने को मिला था। चलिए देखते हैं कि ये कौन से करंट अफेयर्स हैं जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और इस पर आने वाले समय में भी हमारी ओर से भी आपको क्वेश्चंस दिखाई देंगे। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन जो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स आया है उसका डिटेल्स है। देखिए, ये दैनिक भास्कर में आया था, इसमें 111 शहरों का ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स आया। इसमें पटना आर्थिक अवसर में देश में पांचवें स्थान पर है, पॉइंट टू बी नोटेड। दूसरा देखिए, धनंजय लगातार सात गेंदों पर सात छक्के खाने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं। श्रीलंका के धनंजय लगातार सात बॉल पर, अभी तक आपने तीन ऐसे लोग हैं जिन्होंने लगातार छह बॉल पर छह छक्के मारे हैं, लेकिन ये नया गेंदबाज है जिसके सात बॉलों पर सात छक्के लगे हैं, तो ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड हो चुका है, हो सकता है आने वाले एग्जाम में दिख जाए। नेक्स्ट पॉइंट, भू अभिलेख के डिजिटाइजेशन में जो जमीन का, जो लैंड का सारा डेटा है उसका डिजिटलीकरण हो रहा है बिहार में जबरदस्त ढंग से। अब इस मामले में बिहार पूरे भारत में पहले पायदान पर है, फर्स्ट पोजीशन पे। उसके बाद देखिए, एक स्वच्छता सर्वेक्षण आया है जो नगर पालिका प्रदर्शन सूचकांक 2019 से संबंधित है, जिसमें पटना को अलग-अलग मामलों में अलग-अलग रैंकिंग दी गई है। तो बड़ा अच्छा ये सारा करंट अफेयर्स है, आने वाले समय में बिहार के एग्जाम्स में भी दिखाई देगा। और नेशनल करंट, उसके भी बड़े अच्छे करंट थे एक दिन के अखबार में। ये चार पाँच सात हर रोज नहीं मिलता, लेकिन किसी दिन चार पाँच सात अच्छे करंट अफेयर्स मिल जाते हैं। ये अखबार की पेपर पढ़ने की महत्वपूर्ण विशेषता है और ये लाभ है स्टूडेंट्स के लिए करंट अफेयर्स को लेकर। एनीवे, चलिए आज के topics पे आते हैं। जो हम लोग आज टॉपिक कर रहे हैं वो है सत्रह नंबर टॉपिक। इसमें आज हम लोग कर रहे हैं स्वतंत्रता संग्राम का आगे का फेज। उन्नीस सौ उन्नीस तक हम लोगों ने किया। अब देखिए करना है खिलाफत मूवमेंट उन्नीस सौ बीस से लेकर बाईस तक असहयोग आंदोलन। उसके बाद चौरी चौरा की घटना होती है उन्नीस सौ बाईस तेईस में स्वराज पार्टी का गठन होता है। उन्नीस सौ सत्ताईस अट्ठाईस में साइमन कमीशन आता है और इस बीच में क्रांतिकारियों का फेज आपको दिखाई देगा। 1920 के दशक में भारत में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का दूसरा फेज दिखाई देता है, जिसमें भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आजाद, ये सारे आपको दिखाई देंगे। जैसे कि लाहौर षड्यंत्र केस है, जिसमें तीन राष्ट्रवादियों को भगत सिंह के साथ सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई 1931 में, और फिर काकोरी षड्यंत्र केस, जिसमें सरकारी खजाने को राष्ट्रवादियों ने लूटने का प्रयास किया था 1925 में। तो ये सारे घटनाक्रम आपको उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ उनतीस तक करना है। इसमें लुसेंट में फिर हम कहेंगे थोड़ा शॉर्ट है, हिस्ट्री थोड़ा सा ज़्यादा शॉर्ट है। अगर आपके पास क्राउन है तो क्राउन में ज़्यादा बेटर है। उसके बाद वर्ल्ड ज्योग्राफी का आज का टर्न है। आज इंडियन ज्योग्राफी नहीं है, वर्ल्ड ज्योग्राफी है। वर्ल्ड ज्योग्राफी में आज हम लोग कर रहे हैं, अब जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं ये सातों महादेश हम लोग करेंगे और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, इसे आप अच्छे से करें। एशिया महादेश आज हम लोग ले रहे हैं, इसमें सबसे लंबी नदी, सबसे प्रमुख जनजाति, सबसे ऊंचा शिखर, ये सारे महत्वपूर्ण एक एशिया महादेश का आपको यहां पर करना है। उसके बाद इंडियन पॉलिटी हम लोग डेली कर रहे हैं, जिसमें आज आर्टिकल 266 एंड 267 यानी आकस्मिक निधि और संचित निधि, कंसोलिडेटेड फंड और कंटिजेंसी फंड करना है। सरकार के खजाने के सारे पैसे कहाँ रखे जाते हैं? तो कंसोलिडेटेड फंड में रखे जाते हैं, संचित निधि में आर्टिकल 266 के तहत, इसके सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। और आर्टिकल दो सौ सड़सठ के तहत आकस्मिक निधि की चर्चा है, इसे समझना है कि आकस्मिक निधि से कैसे पैसा निकालते हैं, उसमें किस प्रकार के पैसे को रखे जाते हैं। अब इसमें समझना है कि आकस्मिक निधि में किस प्रकार के पैसे होते हैं और उसे सरकार कैसे निकालती है, और संचित निधि में क्या कुछ रखा होता है उसे सरकार कैसे निकाल सकती है या उसमें डाल सकती है। तो कंटिजेंसी और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया करना है। उसके बाद कल हम लोगों ने किया था, इस पिछले टॉपिक में हम लोगों ने तरंग किया था, फिजिक्स में हम लोगों ने लास्ट टॉपिक तरंग किया था, वेव्स किया था। अब यहाँ पर साउंड वेव्स करना है, ध्वनि करना है, साउंड करना है। आप जानते हैं कि ध्वनि तरंगे जिन्हें हम सुन सकते हैं 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच होती हैं, जिसे ऑडिबल रेंज कहते हैं। उससे नीचे इंफ्रासोनिक अवश्रव तरंगे या उससे ऊपर पराश्रव्य तरंगे होते हैं, जिसे कुत्ता, बिल्ली या चमगादड़ सुन सकते हैं। तो ये आप करेंगे तरंगों को, ध्वनि तरंगों को, इन पर ताप दाब का प्रभाव, अलग-अलग माध्यम में ध्वनि कैसे चलती है, मैक नंबर क्या है, सुपरसोनिक हाइपरसोनिक वेव्स क्या है, ये करेंगे। साथ ही डॉपलर का प्रभाव है, ये करेंगे। इको क्या होता है, इको के लिए मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए, प्रतिध्वनि सुनने के लिए मिनिमम डिस्टेंस 17 मीटर, अगर एग्जैक्ट बोले तो 16.6 मीटर होना चाहिए इको सुनने के लिए। और हमारे कान में ध्वनि कितने सेकंड्स तक रहती है, एक बटे दस सेकंड्स तक। तो महत्वपूर्ण यहां पर साउंड आप करेंगे। उसका लास्ट टॉपिक बायोलॉजी का आज हम लोग करते हैं। हमने कहा था कि प्लांट मॉर्फोलॉजी, पादप आकार की दो बार चलेगा, जड़, तना, पत्तियां, फूल और फल।
इसका दूसरा पार्ट, आधा पार्ट आप करेंगे और हम फिर से बल देंगे कि फूल से फल बनने की प्रक्रिया बहुत अच्छे से समझना है। उसके बाद सत्य फल क्या है, फलों का खाने वाला भाग, बीज का या बाहर का, ये खाने वाला भाग अलग अलग फलों का कौन सा होता है, जैसे नारियल का खाने वाला भाग। उसके बाद हम लोग एसपीटी के रेलवे सामान अध्ययन और रेलवे सामान विज्ञान से कुछ पेजेस topics लेते हैं, तीन तीन topics लेते हैं। आज हम लोग अड़तीस और उनचालीस नंबर पेज पे आप आएंगे जीके जीएस वाले में, तो दो पेजेस में दो शानदार topics हैं। पहले में विश्व में प्रथम है, पूरे वर्ल्ड में पहला राष्ट्रपति, पहले महिला प्रधानमंत्री, ये सब विश्व के फर्स्ट इन द वर्ल्ड ये है। उसके दूसरे पेज पे आप जाएंगे उनचालीस नंबर पे, तो यहाँ पर बुक्स एंड ऑथर्स है, संस्कृत के सारे प्रमुख बुक्स एंड ऑथर्स यहाँ पर आपको दिखा देंगे जो रेगुलर एग्जाम्स में आते हैं। उसके बाद एक हम लोग राज्य करते हैं या यूनियन टेरिटरी, जो आज हम लोग अंडमान निकोबार करेंगे। अब यहाँ पर लोकसभा, विधानसभा, इसकी राजधानी से लेकर यहाँ पर कोई नेशनल पार्क है क्या, डिटेल्स आप करेंगे अंडमान निकोबार। उसके बाद हम लोग दस सेट्स करते हैं, एक सौ इक्यावन से लेकर एक सौ साठ करना है। साइंस वाले सेगमेंट में आएंगे, यहाँ पर भी तीन topics करने हैं। सबसे पहले हम लोग पांच पेजेस लेते हैं आरआरबी के, आज पचहत्तर से लेकर अस्सी है, सौ तक पहुंचते पहुंचते आरआरबी के वन लाइनर समाप्त हो जाएंगे। आज पचहत्तर से अस्सी पांच आप पेजेस कर लें आरआरबी के वन लाइनर्स। अंदर में आप जाएंगे तो एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, एक ही पेज में एक सब्जेक्ट के डिटेल्स हैं वन लाइनर्स के रूप में, जिसमें आज है कंप्यूटर विज्ञान, कंप्यूटर साइंस। उसके बाद हम लोग दस मॉडल सेट्स करते हैं, दस नहीं सात, सेवन मॉडल सेट्स करते हैं। तो यहाँ पर आप सात मॉडल सेट्स कर लेंगे, एसपीडी के समान अध्ययन और समान विज्ञान के टॉपिक समाप्त हो जाएंगे। उसके बाद एक शानदार सेगमेंट हम लोग करते हैं एनसीईआरटी सार से, जिसमें नाइन सब्जेक्ट्स नाइन पेजेस हम लोग करते हैं। इंडियन पॉलिटी का आज राष्ट्रपति प्रेसिडेंट है, उसका दूसरा पेज है, तो इसमें राष्ट्रपति टू लिखा हुआ होगा, यानी राष्ट्रपति प्रेसिडेंट से रिलेटेड दूसरा पेज। उसके बाद इंडियन ज्योग्राफी में आप आएंगे तो यहाँ पर टाइगर रिजर्व्स हैं, भारत के प्रमुख टाइगर रिजर्व्स और फिर वन्य जीव अभ्यारण्य, वो एक पेज में बड़ा अच्छा दिया हुआ है। एक साथ सब याद नहीं होगा तो इसे आप राज्यवार याद करें, कॉपी में नोट कर लें एक या दो राज्य का, उसके आप रिवाइज करें और इस तरह से सारे आप कर सकते हैं। चार पाँच सात आठ दिन लगेगा, लेकिन एक ही दिन में सारा याद नहीं होगा। और ज्वार भाटा कैसे आता है, सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी का एक दूसरे संबंध ज्वार भाटा के संदर्भ में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद फिजिक्स और केमिस्ट्री में विविध सेक्शन चल रहा है, मिसलेनियस, तो ये पेजेस आप करते चले जाएं। लेकिन हिस्ट्री में जो आज तीन पेजेस हैं उसमें एंशिएंट में मौर्योत्तर काल है, यानी शुंग, कण्व और सातवाहन करना है। मेडिवल इंडिया में आज विजयनगर साम्राज्य है, ये बहुत शानदार पेज होगा मेडिवल इंडिया का, विजयनगर साम्राज्य, ये आप करें। और लास्ट में मॉडर्न इंडिया में आज ब्रिटिश काल में प्रशासन है, एडमिनिस्ट्रेशन है, during East India Company, during East India Company reign, तो प्रशासन करेंगे ब्रिटिश काल में किस तरह से कौन कौन से निर्णय लिए गए। उसके बाद हम लोग करंट अफेयर्स का सेगमेंट करते हैं एसपीडी और प्लेटफॉर्म से। दो पेजेस आज केंद्र की योजनाएं और राज्य की योजनाओं के रूप में आपको दिखाई देगा।
उसके बाद डेट वाइज हम लोग करते हैं तो एक नवंबर से लेकर पंद्रह नवंबर तक डेट वाइज एसपीडी में आप करेंगे। इधर प्लेटफॉर्म में आएंगे तो यहाँ पर भी दो पेजेस आज हैं, जिसमें भारत और विश्व भर के प्रमुख व्यक्तित्व जिनका हाल ही में निधन हुआ उसका कलेक्शन है। इस पर भी क्वेश्चन आते हैं, माराडोना निधन हो गया, कहाँ के ये फुटबॉलर थे। उसके बाद डेट वाइज यहाँ से भी हम लोग करते हैं, एक दिसंबर से लेकर पंद्रह दिसंबर तक डेट वाइज करना है। तो topics आपका चौबीस घंटे का इस तरह से समाप्त होता है, जिसे आपको चौबीस घंटे में कंप्लीट करना है। इसमें एनसीईआरटी सार का सारा पेजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, current तो आपको छोड़ना ही नहीं है, साथ ही लूसेंट के पेजेस जिसमें हिस्ट्री का अगर संभव हो तो आप क्रॉन से करें। Take care.